Hello everyone, welcome to our channel Vk Law Classes. और आज हम लोग समझेंगे contract of agency के बारे में, जो कि आता है सेक्शन 182 से लेकर के सेक्शन 238 के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का चैप्टर। तो दोस्तों सबसे पहले समझेंगे agency के बारे में। Agency का कॉन्ट्रैक्ट होता क्या है। An agency can be defined as a relationship between two person wherein a person has the authority to act on behalf of another. Agency का कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? इसमें दो पार्टीज़ के बीच में कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिसमें एक पार्टी दूसरे पार्टी के बिहाफ में उसकी अथॉरिटी के तहत काम करती है। इसी को agency का कॉन्ट्रैक्ट कहते हैं, contract of agency. इसमें दो पार्टियां होती हैं, एक होता है प्रिंसिपल और एक होता है agent. प्रिंसिपल क्या होता है? जो अपना कार्य करवाता है agent को रख करके। Agent के पास ये अथॉरिटी होती है कि वो प्रिंसिपल के बिहाफ में काम करे। <clears throat> जैसा कि यहाँ पे एग्जांपल है, A makes agent contract agency contract with B a property dealer to sell his property. A क्या करता है? बी से कॉन्ट्रैक्ट करता है। बी क्या है? एक प्रॉपर्टी डीलर है जो कि प्रॉपर्टी खरीदता बेचता है। तो ए को अपनी प्रॉपर्टी सेल करनी है, तो यहाँ पे बी क्या करेगा? As a property dealer work करेगा एज ए agent. तो वो कस्टमर को डील करेगा, कस्टमर ढूंढेगा और प्रॉपर्टी को सेल करवाएगा। तो ये कॉन्ट्रैक्ट ए और बी के बीच में जो है, इसको हम contract of agency कहेंगे। इसके बाद देखते हैं दोस्तों सेक्शन 182 के बारे में। सेक्शन 182 क्या कहता है? Agent और प्रिंसिपल को डिफाइन करता है कि agent और प्रिंसिपल क्या है। An agent is a person employed to do any act for another or to represent another in dealing with third person. Agent क्या है? एक पर्सन होता है जो एम्प्लॉय किया जाता है प्रिंसिपल के द्वारा, जो थर्ड पार्टी के लिए, थर्ड पार्टी से कॉन्ट्रैक्ट करके वर्क करता है और किसके लिए काम करता है? प्रिंसिपल के लिए। प्रिंसिपल को रिप्रेजेंट करता है, उसका कार्य करता है, थर्ड पार्टी से डील करता है। इसके बाद समझते हैं प्रिंसिपल के बारे में। प्रिंसिपल क्या होता है? The person for whom act is done और who is so represented is called principal. जिसके लिए कार्य करता है agent, उसको हम प्रिंसिपल कहते हैं। ये हो गया सेक्शन 182। इसके बाद समझते हैं सेक्शन 183 को। और दोस्तों अगर हम बात करें लीगल सेंस में, तो हर व्यक्ति agent नहीं होता है।
कुछ लोग सर्विस देते हैं जैसे सर्वेंट, जैसे घर का कार्य करता है एक सर्वेंट, अपनी सर्विस देता है तो वो agent नहीं कहलाएगा। जैसे कोई व्यक्ति शॉप में काम कर रहा है, किसी फैक्ट्री में काम कर रहा है, तो वो क्या है, एक वर्कर है, उसको वेजेस मिलेंगे, वो भी agent नहीं कहलाएगा, क्योंकि ये लोग थर्ड पार्टी से डील नहीं करते हैं, तो इनको agent हम नहीं कह सकते हैं। They are not acting for another in dealing with third person, क्योंकि थर्ड पार्टी से डील नहीं कर रहे हैं, केवल ये अपना काम कर रहे हैं। They are all are not act like a agent, तो हम उनको agent नहीं कह सकते हैं। इसके बाद हम लोग बात करते हैं सेक्शन 183 के बारे में। सेक्शन 183 क्या कहता है? हु मे एम्प्लॉय agent, मतलब agent का अपॉइंटमेंट कौन कर सकता है, कौन agent रख सकता है। तो agent कौन रख सकता है? Any person who attend the age of majority and of sound mind employ the agent. कोई भी व्यक्ति जो मेच्योर हो, एबव 18 हो और साउंड माइंड का हो, मतलब पागल ना हो, वो agent अपॉइंट कर सकता है, agent रख सकता है और अपना कार्य करवा सकता है। तो दोस्तों क्या माइनर agent अपॉइंट कर सकता है? तो एक माइनर agent अपॉइंट नहीं कर सकता। यहाँ पे क्या बताया गया, a minor can not appoint agent. तो एक माइनर व्यक्ति माइनर agent को अपॉइंट नहीं कर सकता। उसके बाद हम बात करते हैं सेक्शन 184 के बारे में। इसमें क्या कहा गया है, who may be an agent, agent कौन बन सकता है, agent बनने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। तो agent, any one can be a agent, कोई भी व्यक्ति agent बन सकता है। Even a minor also can be agent, एक माइनर भी agent बन सकता है। तो agent बनने के लिए दोस्तों यहाँ पे क्या है, कोई भी व्यक्ति agent बन सकता है सेक्शन 184 के तहत। लेकिन सेक्शन 183 में क्या कहा गया है, अगर agent हमें अपॉइंट करना है तो केवल मेच्योर पर्सन और साउंड माइंड ही agent अपॉइंट कर सकते हैं। तो ये दोनों सेक्शन आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए आगे के सेक्शन के बारे में बात करते हैं दोस्तों। इसके बाद बात करते हैं सेक्शन 185 के बारे में। ये क्या कहता है, कंसिडरेशन नॉट नेसेसरी। तो यहाँ पे दोस्तों सेक्शन 185 क्या कह रहा है, जो agency का contract होता है उसमें क्या कंसिडरेशन की ज़रूरत होती है। तो according to section 185 consideration is not necessary for agency contract. तो agency के contract के लिए हमें कंसिडरेशन की ज़रूरत नहीं होती है। ओके दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं agent and servant difference. Agent और सर्वेंट का डिफरेंस क्या है, दोनों के बीच में अंतर क्या है? तो हम यहाँ पे दो तीन अंतर पढ़ेंगे। पहला है agent has the authority to act on behalf of principal but a servant can not. Agent के पास ये अथॉरिटी होती है, ये पावर होती है कि वो प्रिंसिपल के बिहाफ में कार्य करे, but a servant can not. Servant के पास ये अथॉरिटी नहीं होती है कि वो प्रिंसिपल के बिहाफ में काम करे। उसके बाद देखते हैं दोस्तों दूसरा क्या है, a servant is paid by way of salary और wages, agent receive commission. Servant को क्या मिलता है दोस्तों? सैलरी मिलती है, वेजेस मिलता है, जैसे आप जानते हैं, but agent receive commission. Agent को क्या मिलता है? कमीशन मिलता है, उसके कार्य के हिसाब से उसको कमीशन मिलेगा। थर्ड पॉइंट क्या है, a servant serves only one master but an agent work for many principal. Servant क्या करता है, केवल एक ही मास्टर के लिए काम कर सकता है, but an agent work for many principal. Agent क्या होगा कि कई प्रिंसिपल के लिए वो कार्य कर सकता है, कई लोगों के लिए वर्क करके कमीशन ले सकता है। ये हो गया तीसरा डिफरेंस। उसके बाद हम एक एग्जांपल समझते हैं यहाँ पे। A managing director of a company is an employee, but in the matters of company relation to third party, he occupies the position of agent. Okay दोस्तों, यहाँ पे क्या क्या बताया गया है कि कंपनी का जो मैनेजिंग डायरेक्टर होता है वो एज ए एम्प्लॉय अपॉइंट किया जाता है, बट कंपनी के रिलेशन में कार्य करना होता है जब थर्ड पार्टी से, तो वो उसको agent की पोजीशन मिल जाती है, वो एज ए agent भी वर्क करता है। तो ये हो गया आपका agent और सर्वेंट का डिफरेंस, और हमने यहाँ पे section 185 भी डिस्कस कर लिया है। इसके बाद आगे चलते हैं। इसके बाद दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे duties of agent. Agent की क्या-क्या ड्यूटीज़ होती हैं। तो यहाँ पे लगभग हम आठ ड्यूटीज़ पढ़ने वाले हैं agent की। तो सबसे पहला है duty to execute mandate. Mandate का क्या मतलब होता है? आदेश मानना। जो हमारा agent है प्रिंसिपल का आदेश मानेगा, प्रिंसिपल जो भी कार्य कहेगा उसको करना पड़ेगा, उसके हिसाब से जो बिजनेस में वर्क कर रहा है। तो सबसे पहली और ड्यूटी है agent की agent की क्या ड्यूटी है कि वो प्रिंसिपल का कहा माने। He should perform the work which he has been appointed to do. उसे वही कार्य करना चाहिए जिसके लिए वो अपॉइंट किया गया है, agent अपॉइंट किया गया है। इसमें हम एक केस भी समझेंगे, पन्नालाल जानकी दास वर्सेस मोहनलाल। इस केस में क्या हुआ था, a commission agent purchase goods for principal. एक कमीशन agent था जिसने प्रिंसिपल के लिए गुड्स खरीदा प्रिंसिपल के बिजनेस के लिए, और उसको सिक्योर किया एक गोडाउन में according to principal instruction. Principal ने उसको इंस्ट्रक्शन दिया कि गोडाउन में उसको रखो, और उसने प्रीमियम भी चार्ज किया उसके लिए, गुड इंश्योर्ड किया। उसके बाद क्या हुआ, गुड्स लॉस हो गया, जो भी सामान था वो लॉस हो गया। तो अब यहाँ पे agent लाइबल होगा उस लॉस के लिए। इसके बाद दोस्तों हम दूसरी ड्यूटी पढ़ते हैं, ड्यूटी टू फॉलो इंस्ट्रक्शन और कस्टम। ये आता है सेक्शन 211 के अंदर, agent duty in conducting principal business. तो इसमें क्या होता है कि agent बाउंड होता है to conduct the business according to the direction given by the principal. Principal जो भी उसको डायरेक्शन देगा उसी के हिसाब से उसको काम करना है। अगर वो उस हिसाब से कार्य नहीं करता है, कोई लॉस होता है बिजनेस में, तो उसके लिए कौन लाइबल होगा, agent लाइबल होगा। ओके दोस्तों, तो agent को प्रिंसिपल के डायरेक्शन के हिसाब से कार्य करना चाहिए, ये कहता है सेक्शन 211। इसके बाद हम आगे बात करते हैं तीसरी ड्यूटी के बारे में। इसके बाद दोस्तों हम लोग समझते हैं तीसरे ड्यूटी के बारे में, agent की तीसरी ड्यूटी के बारे में, जो कि कहता है duty of reasonable care and skill. इसके अंदर दो सेक्शन है, सेक्शन 212 और सेक्शन 214। सेक्शन 212 क्या करता है, skill and diligence required from agent, मतलब जो भी agent अपॉइंट किया गया है वो अपनी स्किल पूरी लगन और मेहनत से काम करे, जैसा कि अनदर बिजनेस में कोई पर्सन करता है उसी पोजीशन के लिए, तो वो अपनी फुल स्किल से काम करे, ये नहीं कि विदाउट स्किल बस ऐसे ही कार्य कर रहा है, तो उसको अपनी पूरी स्किल उसमें लगानी चाहिए जो भी कार्य के लिए वो अपॉइंट किया गया है। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं कि ए एक agent है, उसके पास अथॉरिटी है कि वो गुड्स सेल कर सके क्रेडिट में। अब उसने क्या किया कि गुड्स को सेल किया क्रेडिट में एक पर्सन को और इंक्वायरी नहीं की, बी को सेल किया और इंक्वायरी नहीं की उसके बारे में और सेल कर दिया क्रेडिट पे, उधार उसको गुड्स दे दिया कोई भी सामान। अब क्या हुआ कि बी इंसॉल्व हो गया, वो इंसॉल्वेंट हो गया।
अब यहाँ पे ए क्या करेगा, प्रिंसिपल को कंपनसेट करेगा उस लॉस के लिए जो भी लॉस हुआ है, जो भी गुड्स लेके इंसॉल्व हो गया है, तो उसके लिए अब ए लाइबल होगा प्रिंसिपल को और उसकी भरपाई वो प्रिंसिपल को करेगा। यही है सेक्शन 212। इसके बाद देखते हैं दोस्तों सेक्शन 214 के बारे में। इसमें क्या कहता है, agent duty to communicate with principal. Agent की ये ड्यूटी होती है कि वो प्रिंसिपल से कम्युनिकेट करे। कोई भी कार्य में अगर दिक्कत आती है बिजनेस में तो वो प्रिंसिपल से कम्युनिकेट करे। It is the duty of an agent in cases of difficulty to use all reasonable diligence and communicating with the principal. अगर बिजनेस, ड्यूरिंग पर, बिजनेस कोर्स ऑफ बिजनेस अगर कोई भी दिक्कत आती है agent को कार्य करने में, तो उसकी ये ड्यूटी है कि वो प्रिंसिपल से कम्युनिकेट करे, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले। ये कहता है section one hundred two hundred sorry two hundred fourteen. इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे फोर्थ ड्यूटी के बारे में, agent की चौथी duty, duty to avoid conflict of interest. इसके अंदर दो सेक्शन है, सेक्शन 215 एंड सेक्शन 216। तो सेक्शन 215 क्या कहता है, right of principal when agent deals on his own account in business of agency without principal consent. Principal के क्या राइट्स होते हैं अगर agent खुद के अकाउंट agency के कॉन्ट्रैक्ट में खुद के लिए कोई डील कर ले, उस अपने ही अकाउंट में डील कर ले, अपने अकाउंट में। इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि ए ने क्या किया, बी को अपनी प्रॉपर्टी सेल करने के लिए बी को एज ए agent रखा और कहा कि तुम इस प्रॉपर्टी को सेल करवाओ। अब बी ने क्या किया, उस प्रॉपर्टी को खुद के लिए ही ख़रीद लिया और प्रिंसिपल को इसके बारे, इस चीज़ के बारे में नहीं बताया। अब यहाँ पे जब जो प्रिंसिपल है डिस्कवर्ड करता है, उसको पता चलता है कि जो agent है उसका, उसने प्रॉपर्टी खुद के लिए ही ख़रीद ली है, जबकि उसे दूसरे को सेल करना चाहिए था। तो यहाँ पर जो प्रिंसिपल है वो क्या कर सकता है, उस सेल को रिपुडिएट कर सकता है, उसको ख़त्म कर सकता है या फिर उसको एक्सेप्ट भी कर सकता है। तो ये यहाँ पे प्रिंसिपल के राइट हैं अकॉर्डिंग टू सेक्शन 214। उसके बाद हम बात करते हैं सेक्शन 216 के बारे में। इसमें क्या कहा गया है, principal right to benefit gained by agent dealing on his own account in business of agency. अब प्रिंसिपल के क्या राइट हैं, जैसे कि सेक्शन 215 में हमने बात की कि अगर जो agent है अपने ही अकाउंट में सेल कर लेता है अपने लिए, तो प्रिंसिपल के राइट्स क्या हैं। अब अगर उस सेल में कोई बेनिफिट हो रहा है, कोई प्रॉफिट हो रहा है, तब क्या होगा, तब प्रिंसिपल के क्या राइट्स हैं। तो प्रिंसिपल के ये राइट्स हैं कि वो सेल को ख़त्म कर सकता है, उसे रिपुडिएट कर सकता है, कैंसिल कर सकता है, या फिर उसे एक्सेप्ट कर सकता है, और जो भी प्रॉफिट या बेनिफिट होता है उसमें उसके लिए वो डिमांड भी कर सकता है। किससे करेगा? agent से। इस सेक्शन को भी एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक प्रिंसिपल है, उसने अपने agent को, प्रिंसिपल ए है, agent बी है, उसने अपने प्रिंसिपल को कहा कि एक घर खरीदना है, उसके लिए घर खरीदो। घर उसने बताया कि ये घर उसे खरीदना है। अब agent क्या कहता है कि वो घर नहीं खरीदा जा सकता, खरीदा नहीं जा सकता, house can not be bought. और वो agent क्या करता है, बाद में खुद के लिए वो घर खरीद लेता है। अब जब बाद में पता चलता है प्रिंसिपल को, खोजबीन करने के बाद पता चलता है, तो प्रिंसिपल क्या कर सकता है, उस जो घर खरीदा है उसको वो डिमांड कर सकता है सेम प्राइस में, जिस प्राइस में agent ने लिया है वो उसके लिए वो वापस उसको ले सकता है, खरीद सकता है उसी प्राइस में। तो ये कहता है सेक्शन 216 कि अगर agent कोई भी चीज़ छुपाता है, अपने अकाउंट में डील करता है, तो प्रिंसिपल के ये राइट्स हैं। इसके बाद दोस्तों हम लोग बात करते हैं पांचवें राइट्स के बारे में। तो पांचवा राइट्स क्या है? Duty not to make secret profit. Agent की ये ड्यूटी है कि वो सीक्रेट प्रॉफिट बिजनेस में नहीं कर सकता है विदाउट प्रिंसिपल नॉलेज। बिना प्रिंसिपल के नॉलेज के वो कोई भी सीक्रेट प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकता है। ये है पांचवी ड्यूटी। उसके बाद छठी ड्यूटी पढ़ते हैं, ड्यूटी टू रेमिट सम्स। छठी ड्यूटी क्या है, जो कि आती है सेक्शन 218 में, agent duty to pay sums received for principal. Agent की ये ड्यूटी है कि कोई भी सम जो प्रिंसिपल के बिहाफ में मिला है प्रिंसिपल के लिए, या फिर प्रिंसिपल को बता करके उसने अर्न किया है, तो वो agent की ड्यूटी है कि वो प्रिंसिपल को बताए उसकी चीज़ के बारे में और प्रिंसिपल को रिटर्न भी करे, चाहे वो कोई वॉइड कॉन्ट्रैक्ट किया गया हो या फिर इलीगल कॉन्ट्रैक्ट किया है, फिर भी जो है अगर प्रिंसिपल के बिहाफ में उसने किया है agent ने, तो उसकी जानकारी उसको प्रिंसिपल को देनी पड़ेगी। और उसका जो भी अगर कोई लीगल चार्ज है agent का, तो उसके लिए वो प्रिंसिपल से डिमांड कर सकता है, उसके लिए वो रिवोक भी कर सकता है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं छठे ड्यूटी, छठी ड्यूटी हो गई है, सातवें ड्यूटी के बारे में, duty to maintain accounts. Agent की ड्यूटी है कि वो क्या करे, अकाउंट को मेंटेन करे। Agents अकाउंट सेक्शन 213, ये आता है सेक्शन 213 में agent अकाउंट। इसमें क्या है, an agent is bound to render proper accounts to his principal on demand.
agent bound होता है इस चीज़ के लिए कि अगर कभी भी प्रिंसिपल डिमांड करता है, अकाउंट की डिमांड करता है, जो भी बिजनेस में कार्य हुआ है, जो भी उसने किया है उसको देखने के लिए, तो agent की ये ड्यूटी है कि प्रिंसिपल को प्रोवाइड करवाए और उसे अकाउंट दिखाए। ये आता है सेक्शन 213 में। ये ड्यूटी है, agent की ड्यूटी है। तो हमने सात ड्यूटियाँ पढ़ ली है। अब लास्ट है आठवीं duty, duty not to delegate. ये आता है सेक्शन 190 में। इसमें एक मैक्सिम भी है, मैक्सिम डेलीगेटस नॉन पोटेस्ट डेलीगेयर। तो दोस्तों इस सेक्शन में क्या है कि जो agent है वो क्या नहीं कर सकता, डेलीगेट नहीं कर सकता है। ओके दोस्तों, तो डेलीगेट क्या होता है? The agent can not delegate the work on which has been delegated to him by the principal. तो agent अपने वर्क को डेलीगेट नहीं कर सकता, मतलब कि अपने वर्क को किसी और को सौंप नहीं सकता है जिसके लिए प्रिंसिपल ने उसको अपॉइंट किया है। अगर सिंपल सेंस में बात करें हम तो agent can not appoint sub agent for their work according to section 190। मतलब कि जो agent है वो कार्य करवाने के लिए कोई सब agent को अपॉइंट नहीं कर सकता है। सब agent क्या होता है? जो agent के अंडर में काम करे, मतलब कि agent ने जैसे किसी को अपॉइंट करके प्रिंसिपल का काम किसी और से करवाया तो ये agent नहीं कर सकता है। यही कहता है हमारा मैक्सिम, जो कि आता है सेक्शन 190 में। तो ये agent की ड्यूटीज़ हो गई हैं, आठ ड्यूटीज़ हमने पढ़ी। आगे हम राइट्स पढ़ेंगे, rights of agent, authority and liabilities of agent and revocation. तो तीन चार टॉपिक बचे हैं जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, नहीं तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगी। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो इसकी नॉलेज ले सकें, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ओके दोस्तों, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.